नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस एपिसोड के माध्यम से हम सभी जानते हैं 150 से ज़्यादा पोषक तत्वों वाले एक फल के बारे में जो आपको स्वस्थ रखने में मददगार है। आपको जान करके आश्चर्य होगा, लेकिन एक फल ऐसा भी है जिसमें 150 से अधिक पोषक तत्व मौजूद हैं और यह फल आपकी हर एक बीमारी को दूर करने में सक्षम है। नोनी फल के नाम से पहचाना जाने वाला यह फल सेहत के लिए इतना ज़्यादा फायदेमंद है कि इस पर अब तक कई शोध किए जा चुके हैं। शोध के आधार पर ही वैज्ञानिकों द्वारा इसके कई गुणों के बारे में खुलासा किया गया है। तो आइए जानते हैं आज के इस एपिसोड के माध्यम से नोनी फल के आश्चर्यजनक लाभों के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि ऐसी अन्य नई जानकारी जब भी हम लेकर के आएँ नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके लाभों के बारे में। नोनी फल पर अब तक किए गए शोध के अनुसार इसका प्रयोग दवाइयों और हर तरह की स्वास्थ्य समस्याओं से निपटने में किया जा सकता है। बाजार में नोन जूस भी दवा के तौर पर उपलब्ध है जो कई तरह से फायदेमंद है हमारी सेहत के लिए। नोनी आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता में ज़बरदस्त इजाफा करता है, जिससे आप बीमारियों से लड़ने के लिए खुद को सक्षम बना सकते हैं और बीमार नहीं होते हैं आप इसकी मदद से। इसके अलावा यह कैंसर जैसी घातक बीमारी से लड़ने में आपकी मदद करता है और ट्यूमर कोशिकाओं को समाप्त करके लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है। पुरुषों में नपुंसकता और स्त्रियों में बांझपन की समस्या का हल भी है इस चमत्कारिक फल के पास। यह महावरी संबंधी समस्याओं का भी निवारण करता है और पुरुषों में शुक्राणुओं का निर्माण भी करता है। इसके अलावा इस फल का एक सबसे बड़ा फायदा यह है कि यह आपको निरोगी रख करके आपकी उम्र को 100 साल तक बढ़ा सकता है और लंबे समय तक आपको जवां बनाए रखने में मदद करता है। यानी कि इसकी मदद से आप बहुत सारी बीमारियों को तो दूर करते ही हैं, साथ ही साथ आप अपने शरीर को बीमारियों से लड़ने की ताकत भी इकट्ठा कर पाते हैं। इसीलिए इस फल का सेवन बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा आपके लिए। अगर इसका सेवन करते हैं तो, तो इसे अवश्य सेवित करना चाहिए और इसका पूर्ण लाभ उठाना चाहिए। तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए। कैसी लगी ये जानकारी, आप सभी अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। साथ ही साथ आपके मन में कोई सवाल है तो वो भी हमें लिख भेजें, हम उन टॉपिक्स पर भी आपके लिए वीडियो अवश्य बनाएंगे। और जाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट्स अवश्य करें ताकि अन्य ज़रूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच पाए। और ये तभी संभव है जब आप सभी लाइक शेयर एंड कमेंट्स करेंगे। आपका एक लाइक शेयर एंड कमेंट बहुत सारे लोगों को लाभ पहुँचा सकता है, इसीलिए वीडियो को कर दीजिए लाइक शेयर एंड कमेंट्स। इसके बाद मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।